Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create actual registration form using React.js. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत औसम होने वाला है क्योंकि कल के दिन अगर आपको याद हो हमने registration form बनाया था, राइट। हमने registration form बनाया कल के दिन, लेकिन उस registration form को बनाने के लिए गाइस आप देख सकते हो हमें सिर्फ था तो वो कितने पांच फील्ड्स, बट आप देखो उन पांचों के लिए हमने स्टेट्स क्रिएट की, उनके लिए हमने देखा कि कैसे हम उनका जो इंडिविजुअल जो भी फील्ड्स की वैल्यू है उसको हम कैसे रियली में अपडेट कर सकते हैं। एंड then backend को अगर हमें फॉरवर्ड करना होता then हम क्या करते उसके लिए। तो आप देख सकते हो इतना लंबा कोड हमें लिखना पड़ा, बट इन टुडेज वीडियो मैं आपको बताऊंगा एक्चुअल तरीका क्या था registration form को है ना हैंडल करने का। एंड वंस आपको ये पता चल जाता then वो चाहे कोई भी फॉर्म हो, आपका कॉन्टैक्ट हो, रजिस्ट्रेशन हो, लॉगिन फॉर्म हो, सब्सक्राइब वाला फॉर्म हो, न्यूज़ लेटर्स हो, जहाँ पे भी इनपुट फील्ड आ गए, जहाँ पे भी फॉर्म्स आ गया, उसको आप बहुत इजीली हैंडल कर लोगे एंड वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो that's why इसी सेम पीस ऑफ कोड को गाइस मैं कर रहा हूँ कॉपी आप लोगों के लिए। मैंने की कॉपी, ठीक है। मैंने एक न्यू फाइल क्रिएट की है, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ ओवर here. सी सो हुक्स पे हम काम कर रहे हैं, हुक्स में हम यूज स्टेट पे काम कर रहे हैं। उसके अंदर मैंने एट the end में एक न्यू फाइल क्रिएट की है जिसका नाम है ये registration React, आप देख सकते हो, ठीक है। तो एक मैंने न्यू फाइल क्रिएट की, उस पर मैं अभी जो जस्ट मैंने कोड कॉपी की उसको मैं पेस्ट कर रहा हूँ एंड उसको मैं आप हटा रहा हूँ साइड से। ऑलराइट, तो आप बहुत क्लियरली देख सकते हो कि इसका जो नाम है पहले मुझे वो चेंज करना होगा and that is registration form React कर देता हूँ इसको मैं, ठीक है। कॉपी कर रहा हूँ एंड यहाँ पे इंपोर्ट का आई रह गया तो मैं वो ऐड कर देता हूँ, परफेक्ट, ठीक है। अब इसकी मुझे नीड नहीं है, ऐप डॉट जे एस एक्स पे चलूँगा मैं, इसको कॉपी करते हैं, है ना, यहाँ पे पेस्ट इस तरीके से control and space and this is it. तो इसको मैंने इंपोर्ट कर ली है, इसको मैं हटा रहा हूँ। अपने को कोड एकदम सिंपल रखना है, ठीक है। Index dot C S S अपनी जगह ऑलरेडी है एंड ये मेरा काम हो गया, ठीक है। तो अब अगर मैं यहाँ पे चलूँगा एंड इसको रन करूँगा तो ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये एक्चुअल में अभी हमारा नया वाला है, ठीक है। तो अब देखिए क्या करते हैं, सबसे पहले पांच इनपुट फील्ड के लिए मुझे पांच State Variable लग रहा था, बट इसको मैं ख़त्म कर ख़त्म कर दूंगा। कैसे मैं आपको बताता हूँ। देखो ये जो पार्ट है ना, इस सबको मैं हटा रहा हूँ, इन सबको मैं हटा के सिर्फ एक State Variable लूँगा। एंड रही बात ये जो इनिशियल जो वैल्यू होती है हमारी, ठीक है, उसको मैं एक ऑब्जेक्ट लेने वाला हूँ। अब मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट पास करने वाला हूँ एंड ये जो instead of first name I will go with user and यहाँ पे मैं कर दूंगा उसको सेट यूजर। अब मैं इसको एक यूजर या स्टूडेंट या एम्प्लॉय, आपकी मर्जी, आपको जो नाम देना हो दे दो आप। अब ऑब्जेक्ट कैसे बनता है, in object we have a key and then value. तो जो हमारा वो याद है जो भी फर्स्ट नेम था, so we have this first name, उसको की दे दो एंड ये वैल्यू फिलहाल empty. Then we have a last name key and then empty. Then we have a email key and then empty. We have a password then key and then empty. And then we have this phone number key and then empty. And I think it's not phone, it's a phone number. Yeah, perfect.
तो सिर्फ एक State Variable मुझे लगा, हमने सिर्फ एक बार यूज स्टेट की मदद से उसमें जो हमारा इनिशियल वैल्यू था उसको मैंने एक ऑब्जेक्ट बना दिया। तो इस ऑब्जेक्ट के अंदर मेरे पास ये सारे डेटा आ गए एंड ऑब्जेक्ट के डेटा को अगर हमें कभी भी गेट करना रहा, हम क्या करते हैं, object name dot that property name, ठीक है। तो इस तरीके से हम करते हैं। तो I hope आप समझ गए। तो एटलीस्ट वो जो पांच लाइन था वो बहुत ईजिली हमने टैकल कर लिया। अब रही बात ये जो पर्टिकुलर हैंडल इनपुट चेंज है, ये सब तो अपनी जगह बराबर है, है ना, ये सब अपनी जगह बराबर है। लेकिन अभी हमें एक प्रॉब्लम ये आ रहा है ये जो वैल्यू वाले पार्ट पे कि फर्स्ट नेम जो है is not defined. क्यों? क्योंकि अब फर्स्ट नेम कोई एक इंडिविजुअल, uh, State Variable नहीं है, वो अब एक ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी बन चुका है। So what we have to do is user dot first name, इस तरीके से अब हमें करना पड़ेगा यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे चलूँगा, ये जो फर्स्ट नेम दिख रहा है यूजर डॉट फर्स्ट नेम, ठीक है। अब जहाँ जहाँ ये होगा वहाँ जाना है। So it's, uh, user dot last name, और else what I can do is control D, control D, यहाँ पे जाके directly user and then dot ऐसे भी मैं कर सकता था वैसे तो, ठीक है। तो एक ही बार में सब हो जाता है, ये शॉर्टकट हैंडी बहुत, uh, यूजफुल होता है। इंस्पेक्ट पे चलते लेट्स से हमें क्या बता रहा है, बता रहा है फर्स्ट नेम इज, चलो ये तो ऑलरेडी हमने टैकल कर लिया उसको, या first name is not defined, reference error, uncaught. And वो पता कहाँ पे आ रहा है, वो एकदम एंड में आ रहा है, राइट। एंड में क्यों आ रहा है, क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे जब हम यूजर डॉट पासवर्ड करके उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को हम गेट कर रहे हैं, तो जब हम एट द बॉटम में जब उसको डिस्प्ले करा रहे हैं तो यहाँ पे भी फर्स्ट नेम तो हम नहीं कर सकते। Here also we need to write user dot, user dot, here also we need to write, uh, user dot and at the end email में भी मुझे लगेगा यूजर डॉट, इस तरीके से, ठीक है। तो चलो इस तरीके से हमने अपना काम कर लिया, हमें इतना दिखाई दे रहा है जो कि सही है, जो कि अच्छी है, अच्छी बात है, ठीक है। अब इंस्पेक्ट पे चलते हैं, लेट्स से कुछ प्रॉब्लम है यहाँ पे, या तो वो तो पहले का प्रॉब्लम है, ठीक है, एटलीस्ट कुछ प्रॉब्लम नहीं है। मैं ये कर देता हूँ, first name is not defined, obviously वो डिफाइंड नहीं हो सकता। अब हमें उसको करना है। देखो अब यही सबसे बेस्ट पार्ट है आज इस वीडियो का, एंड that is की एक तरफ तो जहां आपने ये लंबा कोड लिखा है, you know, एक इतना बड़ा, इसको मैं दो लाइन में निपटाता हूँ। देखो कैसे, ये जो कुछ भी इसको हटाओ, इसको डिलीट कर दो, नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। हमने ऑलरेडी ये पार्ट तो कल की वीडियो में देख ही ली थी कि इवेंट डॉट टारगेट की मदद से नेम एंड then जो वैल्यू है उसको मैं गेट कर सकता हूँ। अब मैं देखो यहाँ पे क्या करता हूँ, सेट यूजर है, ठीक है, सेट यूजर है वो क्या बेसिकली हमारा वो एक ऑब्जेक्ट है, हमारा इनिशियल वैल्यू एक ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्वियसली सेट यूजर में भी मुझे ऑब्जेक्ट पास करना पड़ेगा इनकी वैल्यू को अपडेट करने के लिए। तो मैं डायरेक्टली ऑब्जेक्ट पहले पास नहीं करूंगा, सेट यूजर के अंदर हमें एक फंक्शन मिलता है, कॉल बैक फंक्शन, जहां पे अगर मैं प्रीवियस लिखूं या मैं थापा लिख दूं या मैं कुछ भी लिख दूं, मुझे इसमें बेसिकली क्या आता है मैं आपको बताता हूँ। Console dot log and then मैं अगर कुछ भी लिख दूँ, है ना, ये आप हटा दीजिए, ठीक है। एंड फिलहाल अभी ये एज इट इज़ रखते हैं एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड then मैं इंस्पेक्ट कर देता हूँ। तो कंसोल पर अगर मैं चलूँगा तो अगर आ, ये जो कुछ भी पार्ट है एंड या दिस इज इट, ठीक है, तब आप अब देखना बूम गाइस, ये देखिए क्या मिल रहा है मुझे, कुछ ये जो आपको आउटपुट आ रहा है कुछ लग रहा है ये देखा देखा जैसा, ये देखो ये जो आपको आउटपुट आ रहा है जिसमें ईमेल है, फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम है, पासवर्ड है, फ़ोन नंबर है एंड द बेस्ट पार्ट ये एक आपका ऑब्जेक्ट है। एंड ये लाइक आप समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, कुछ भी लिखने से मुझे मेरा जो प्रीवियस स्टेट है, आई I mean mean, जो मेरा प्रीवियस डेटा था उस State Variable का वो मुझे मिल रहा है। तो कितना ईजी हो गया। याद है मैंने आपको इवन ये जो हमारा सीरीज था, इस सीरीज में जब हम आई गेस यूज स्टेट पे ही काम कर रहे थे तो मैंने कहीं ना कहीं आपको या ये देख लीजिए, अब आपको पता चल गया होगा क्यों मैंने वीडियो बनाया था इंडिविजुअल ये वाला, बता भी रहा है React JS state challenge master use state with objects test your skills. ये ट्वेंटी नाइन्थ नंबर की वीडियो में ही मैंने आपको ये दिखाना चाहा था कि अगर आप ऑब्जेक्ट के साथ खेल रहे हो यूज स्टेट में तो कैसे अब आप डील कर सकते हो। एंड साथ ही साथ here also like we have one more video अगर आपको याद होगा, एंड that is ये वाला, ये वाला वीडियो React टू डू में creating and sharing reusable components with best practices. ये वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर मैंने आपको वो थ्री डॉट्स के बारे में बताया हुआ है, तो ये वीडियो को भी एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है। तो अब आप मैं आपको बताता हूँ, बहुत ईजी है, मतलब मुझे यहाँ पे वो डेटा मिल रहा है जो मुझे चाहिए था। तो अब अगर आपको ऑब्जेक्ट में कोई वैल्यू को अपडेट करना है, आई मीन किसी प्रॉपर्टी की वैल्यू को अपडेट करना है, तो कैसे करेंगे। देखो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि मेरे जितने भी प्रीवियस, चलो एक काम करता हूँ, मैं बहुत easily first name equal to first name ऐसे कर सकता था, बट एक सिंपल रूल ये है, आपको एक पैरेंथेसिस देन एक curly braces then dot dot dot, आपको ये जो प्रीवियस वैल्यू, इट मीन्स कि यहाँ पे अब क्या हो रहा है, जितने भी मेरे डेटा है उस पर्टिकुलर, तो अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, हमारे जितने भी वैल्यू है वो सब इसके अंदर है। कॉमा देने के बाद अगर मैं कोई प्रॉपर्टी लिखना चाहूँ, मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, इस तरीके से काम करता हूँ, चलो नेम लिख देता हूँ क्योंकि नेम मेरा ये वाला पर्टिकुलर नाम है। एंड कभी भी जब आप ऑब्जेक्ट के साथ डील करोगे, you know ये जो ऑपरेटर है इस तरीके से, तब मेक श्योर आपका एक चीज़ कंपलसरी है attribute, and that is name attribute. And आपका नेम एट्रीब्यूट आपका ये जो पर्टिकुलर State Variable का एट्रीब्यूट है उससे मैच करना जरूरी है, क्योंकि हम उसी की मदद से ही गेट करें। मैंने बोला जो भी नेम होगा उसकी वैल्यू आप सेट कर दीजिए।
मतलब आ, समझ रहे हो, like let's say user last name की वैल्यू को अपडेट करने की कोशिश कर रहा है या टाइप कर रहा है, तो first name, email, password and phone number वो एज इट इज़ रहेगा, सिर्फ और सिर्फ लास्ट नेम यहाँ पे आएगा और उसकी वैल्यू को वो अपडेट कर देगा। ये इसका फंडा है, ठीक है। बट आप देख सकते हो स्टिल मुझे बता रहा है name is declared but its value is never used. क्यों, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। मैं यहाँ पे चल रहा हूँ, मैंने यहाँ पे विनोद थापा लिख दी। अब आप देखो एक चीज़, यहाँ पे तो कुछ हुआ ही नहीं। एंड अगर मैं कंपोनेंट्स पे चलता हूँ, रजिस्ट्रेशन फॉर्म के कंपोनेंट्स पे, तब आप देखो यहाँ पे नेम तो मुझे मिल गया, नेम मुझे एक थापा मिल गया। ये देखो क्या हुआ यहाँ पे, देखा, this is the reality and this is very important, आपको समझना जरूरी है। Interviewer, I mean they they were like कि बताओ ये क्या हुआ यहाँ पे, क्यों अभी आपने क्या कर दिया यहाँ पे, जो प्रीवियस डेटा था वो तो एज इट इज़ है, बट आपने उसके साथ साथ एक और नया डेटा भी ऐड कर दिया वहाँ पे। बट मुझे नया डेटा तो ऐड नहीं करना था, समझ रहे हो। मुझे जो एग्जिस्टिंग डेटा है, जो मेरी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है, उसी की ही वैल्यू को अपडेट करनी थी। तो डेट्स वाई हम इसको डायनेमिक बना देंगे। अब ये जो पार्ट है ना, ये वाली जो अगर ये मैच नहीं करता है इनमें से कोई भी एक के साथ, तो वो नया प्रॉपर्टी बना दे रहा है। बट अगर ये मैच कर गया तो इसको पता चला अच्छा ये तो प्रीवियस प्रॉपर्टी है यार, मेरा ही तो प्रॉपर्टी है, चलो इसकी वैल्यू को अपडेट कर दो। तो ये डायनेमिक वेरिएबल अब आपका ये बन चुका है। एंड मैं ऑलरेडी जावास्क्रिप्ट की वीडियो में आप बता चुका हूँ, प्लीज़ इसको चेकआउट कीजिएगा। इतना बस आपको लिखना था। अब मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर दूंगा, ठीक है। अब फिलहाल अभी यहाँ पे कोई नेम सेम नहीं है, but the beauty is the moment ये मैं करता हूँ एंड बूम गाइस, सी देखिए विनोद थापा मुझे मिल गया है एंड यहाँ पे भी मुझे विनोद थापा मिल गया। तो अब मैं ऑब्जेक्ट में जो मेरी एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है, तो ट्रिपल डॉट जो मैंने लिखा था स्प्रेड ऑपरेटर, उसकी मदद से ये तीनों को मैं अनटच, वो एज इट इज़ है। एंड जो मैंने वो dynamic name and then colon I mean dot dot जो मैंने वो लिखा अपनी वैल्यू, उसकी मदद से ये दो अपडेट हो गए। अब मैं वापस यहाँ पे पासवर्ड में भी कुछ भी लिख देता हूँ, लेट से इस तरीके से। तब ये देखो अभी भी मेरे first name last name as it is है, email and then my phone number will be as it is, क्योंकि उसको हम कुछ नहीं कर रहे। तो गाइस ये था एकदम सही तरीका कि कैसे आप इसके साथ डील कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, तो एक प्रॉब्लम हो रहा है यहाँ पे कि मैं फ़ोन नंबर को कुछ कर नहीं पा रहा हूँ, फ़ोन नंबर को फॉर सम रीज़न मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूँ। And let check it out and oh my god, see कुछ तो भी प्रॉब्लम हो गया वापस से। यहाँ पे आप देख सकते हो फ़ोन नंबर में एक ऑलरेडी फ़ोन नंबर था मेरे पास, बट एक एक्स्ट्रा फ़ोन करके मेरा एक न्यू वेरिएबल क्रिएट हो गया, आई I mean mean, एक न्यू प्रॉपर्टी क्रिएट हो गई। इसका मतलब ये है कि फ़ोन नंबर होना चाहिए था यहाँ पे, एंड यहाँ पे फ़ोन नंबर ही है। ओके, I guess जब हम name variable create, oh my god, देखा अच्छा हुआ ये एरर हमें आया, ताकि आपको ये पता चल जाएगा कि फ़ोन नंबर में नेम मैंने स्टार्टिंग में बोल दिया था, नेम एट्रीब्यूट का नाम कॉमन होना जरूरी है। यहाँ पे देखो फ़ोन था वो, डेट्स वाई वहाँ पे एक नया फ़ोन नंबर हो गया, बट अब कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये फ़ोन नंबर नेम एट्रीब्यूट का एंड हमारा State Variable का जो है वो सेम होना चाहिए।
अब कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अब मैं डेटा फिल कर लेता हूँ एंड बूम गाइस, सी ये देखिए कितना ऑसम है, ये मेरा काम हो गया। यहाँ पे आप देख, ओ sorry first name last name तो भूल ही गया था मैं, बट यार जो भी हो, बट अब आप देख लीजिए ये मेरा एक्चुअल डेटा है। टॉप पे मेरा डेटा बराबर काम भी कर रहा है एंड यहाँ पे जो मेन है हुक्स वो कितनी ईजिली मेरा ये काम हो गया। देखो कितनी ईजिली अपडेट होगी। बस रही बात मुझे इसको भेजना है आगे, तो उसके लिए हमने क्या किया था यहाँ पे देखो ना, ये तो दो लाइन में हो गया ना। मैंने क्या कहा था, सिर्फ दो लाइन में आपका ये काम हो जाएगा। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो इतना कुछ हमें करना पड़ रहा था, मुझे फॉर्म सम की कोई नीड नहीं है। मैं डायरेक्टली मेरा सारा का सारा डेटा यूजर के पास है, मैं यहाँ पे आके डायरेक्टली यूजर पास कर दूंगा। दिस इज इट. ये दो लाइन, ये दो लाइन तो क्या बोलना, कंसोल है, एक लाइन, ये दो लाइन, ये खत्म, बस इतना ही था। And this is how we actually works, I mean the actual developers. And देखो खत्म, यही तो डेटा मुझे आगे पास करना है मेरे बैक एंड को। आ गया ना, email, first name, last name, password and then phone number. So guys कैसा लगा आपको आज का वीडियो? आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। सो गाइस वंस आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म समझ लिया तो लॉगिन फॉर्म तो कितना सिंपल है। लॉगिन फॉर्म में तो सिर्फ यूजर नेम, ईमेल या पासवर्ड, सिर्फ दो फील्ड्स रहते हैं। दो फील्ड्स तो यूँ चुटकी में करना। कल के वीडियो में जो मैंने बताया वो भी कर दोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि दो ही फील्ड्स है। बट ज़्यादा फील्ड्स रहा, इवन दो फील्ड्स भी रहा, तो आप ये तरीका अपना सकते हो जहाँ पे कितना स्वीट, सिंपल एंड कितनी ईजिली आपका ये काम हो रहा है, राइट। सो गाइस कैसा लगा था ना, बहुत ही ज़्यादा औसम। एंड बिलीव मी गाइस, ये सब तो स्टार्टिंग है एंड वंस इतना भी आपको पता चल जाता तो गाइस ये बहुत बड़ी बात है। एंड आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया होगा। तो गाइस आज इस वीडियो के चलते हमारा जो यूज स्टेट हुक है वो तो अब खत्म हो गया है। कल से हम देखेंगे यूज इफेक्ट हुक एंड हम ये ऑसम प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे जहाँ पे आप देख सकते हो चार मेंडो अब लाइक ये बराबर काम कर रहा है। We have a Bulbasaur, we have a Squirtle and don't worry Pikachu भी आएगा, बट फिलहाल अभी मैंने लिमिट रखा है कि ज़्यादा मुझे दिखाना नहीं है। मैं सिर्फ 25 या 24 कार्ड्स दिखा रहा हूँ, जिसमें पिकाचू फिलहाल अभी नहीं। याद है हम जब बचपन में कार्ड्स खेलते थे, तो ये नंबर वाइज है ये यहाँ पे, ठीक है। तो कल से हम पोकेमॉन कार्ड्स बनाना स्टार्ट करेंगे। थोड़ा लंबा प्रोसेस रहेगा ये, जहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा what is the best practices to follow while creating this awesome project. Simple project है बट फिर भी इतना भी अगर आप कर ले तो बहुत जगह आपका ये काम आने वाला है, ठीक है। तो गाइस कल से हमारा यूज इफेक्ट हुक स्टार्ट होने वाला है। So guys are you excited? Because I am super excited. So guys please ऐसी ऑसम वीडियोस देखने के लिए अभी तक अगर आपने मेरे ऑसम चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। Playlist को बिल्कुल भी मत भूलिए देखने, एक एक चीज़ एक एक वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। भले ही जब आप देखो लगे अब ये क्या बता रहा है यार, ऐसा फील हो, बट आगे वही वीडियो बहुत काम आने वाला है, ठीक है। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में। Till then guys thank you so much, take care.